आइए जानते हैं वृश्चिक राशि वालों के बारे में 2024 जनवरी का महीना किस प्रकार व्यतीत होगा। तो जितने भी वृश्चिक राशि के जातक मेरे साथ यहाँ उपस्थित है, प्रेडिक्शन खासकर आप सभी के लिए है। किंतु इससे पूर्व ही मैं आप सभी को विदित करा देना चाहती हूँ कि हम जो प्रेडिक्शन यहाँ पे ले रहे हैं वो चंद्र राशि के हिसाब से ले रहे हैं, दैट इज आपके हॉरोस्कोप के हिसाब से जो आपकी राशि निकल कर आती है, ये प्रेडिक्शन उस हिसाब से, कृपया इसको सन साइन से कंफ्यूज मत कीजिएगा। तो 2024 जनवरी का महीना वृश्चिक राशि वालों के लिए बहुत ही सुखद व्यतीत होता नजर आता है। हम देखते हैं मैरिड एंड मैरिड कपल्स में भी बहुत अच्छा योग बना हुआ है। स्पेशली आप अगर संतान सुख है आपके पास ऑलरेडी और आपके पास बच्चे हैं तो उन बच्चों के साथ खूब मस्ती करने का टाइम हम देखते हैं। हम ये भी देखते हैं कि नए घर का योग बना हुआ है। हम ये भी देखते हैं कि आप कहीं घूमने जा सकते हैं। इनमें से कोई भी योग चरितार्थ हो सकता है जो मैं आपको बता रही हूँ। और हम ये भी देखते हैं कि अगर अभी तक आपने फैमिली प्लान नहीं करी और करना चाहते हैं तो ये महीना उसके लिए बहुत ही बहुत ही ऑस्पिशियस रहेगा, बहुत ही अच्छा रहेगा, वो आपके लिए गुड न्यूज़ लेकर आ सकता है। तो this month is very fertile for that. तो ये महीना आपके लिए बहुत ही शुभ कारक है। बच्चे पॉइंट ऑफ व्यू से, बच्चों के साथ अच्छा समय व्यतीत करने पॉइंट ऑफ व्यू से, नए घर जाने की सोच रहे हैं तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से everything will be very nice. धर्म कर्म भी अच्छा करेंगे, सही मार्ग पर चलने की कोशिश करेंगे। अब हम आ जाते हैं बिजनेस और जॉब के लिए। तो जॉब में भी और बिजनेस में भी हम देखते हैं कि आपको प्रमोशन मिल सकता है, हाई रिकग्निशन मिल सकती है, डेजिग्नेशन आपका ऊंचा हो सकता है। और इसके लिए सूर्य भगवान को जल देना ना भूलें। और साथ ही सूर्य जिनके नेत्रों से आए हैं यानी कि नारायण, उनको प्रणाम करना ना भूलें। एवरी डे ओम नमो नारायणाय का एक माला जाप अवश्य करें। और अनियन गार्लिक वैसे छोड़ना चाहिए, चलो वेजिटेरियन हो जाइए एटलीस्ट, और वेजिटेरियन होके जाप करके नारायण को अर्पित करें तो आप देखेंगे ये महीना जो ऑलरेडी इतना सुखद जा रहा है उस पर और चार चांद लग जाएंगे आपके, ठीक है। क्योंकि सूर्य भी जिनसे निकले हैं, सूर्य का उद्गम स्थान कौन है? नारायण। आप जब उनके भी उद्गम पे चले जाएंगे तो फिर आप सोचिए कि आप कितने ग्रह नक्षत्रों और सभी को ही जब आप उनका नाम लेते हो ना तो सब कुछ को ही पूज लेते हो, ठीक है। वैसे किसी एक एक उनकी विभूति को पूछते हो, कोई सूर्य बन के पूछता है, कोई चंद्र को पूछता है, कोई मंगल जी को पूछता है, कोई शनिदेव को पूछता है, पर ये सब कहाँ से आए हैं, इनका उद्गम कौन है? नारायण। तो जब आप नारायण का नाम लेते हैं तो ऑटोमेटिकली सब हाथ जोड़ के बैठ जाते हैं कि ये तो हमारे इष्ट का नाम ले रहे हैं, हम जहां से आए हैं उनका नाम ले रहे हैं, ठीक है। तो ये आपके लिए बहुत ही लकी होगा, बढ़िया होगा। ऐसा कुछ खास नहीं है जो वृश्चिक राशि वालों को मुझे बताना है। बिजनेस भी अगर आप कर रहे हैं तो उसमें बहुत अच्छा कर सकते हैं, और नया बिजनेस खोलने की सोच रहे हैं या दोबारा से बिजनेस में आने की सोच रहे हैं तो ये महीना आपके लिए बहुत ही प्रॉस्परस होगा, बहुत ही सुखद महीना होगा। इस महीने किसी ना किसी का तरीके से कोई लक आपके जीवन में प्रवेश करेगा जो आपके लिए बहुत ही आगे तक जिसे कहते हैं ना, आपको वो लक सपोर्ट करेगा। तो ये महीने में कोई स्पेशल चीज जो घटित हो रही है या कोई भी स्पेशल चीज जो आप करने की सोच रहे हो, it will be very good for you. और बच्चे जो छोटे छोटे बच्चे होंगे ना, उनके साथ आपका लक और ग्लो, ग्रो करेगा। तो आप चाहें तो थोड़ा समय बच्चों के साथ व्यतीत कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपकी प्रिडिक्शन है। स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत ऑस्पिशियस टाइम है, बहुत अच्छा समय है, आप जो भी करना चाहे कर सकते हैं। अब हम पहुंच जाते हैं रोगों की तरफ। तो रोगों को कोई खास स्थान नहीं है, फिर भी अपने आप को स्वस्थ रखिए और सूर्य को जल देते रहें, जैसे मैंने कहा ये आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। अब आगे बढ़ते हैं लकी कलर की तरफ, तो निस्संदेह रेड एंड येलो। तो आप इन कलरों के पुष्प या इन कलर का खाद्य पदार्थ बना के प्रभु को चढ़ा सकते हैं, वैसे कपड़े उनको पहना सकते हैं और इस प्रकार इस महीने को चरितार्थ कर सकते हैं। तो ये महीना जो ऑलरेडी बहुत सुखद है वृश्चिक राशि वालों के लिए, वो नारायण की आराधना करके और सुखद हो जाए और ऐसे असंख्य धर्म कर्म के मौके आपके जीवन में और लाता रहे। धन्यवाद।